60 कुरोर से ज्यादा के बजट में बढने वाली मूवी जो के एक्शन, अडवेंचर और थ्रिलर से बरबूर है जिसका नाम नाम सीटा है इस मूवी का ट्रेलर तो रिलीज हो चुका है इस मूवी का ट्रेलर बहुत ही बढ़िया है दोस्तों इस मूवी के ड्रेक्टर अभी शेक्स शर्मा ने बढ़िया सिक्वेस टाले है ट्रेलर में और इसकी बीजी एक तो बहुत ही कमाल की है तकरीबन विजड के के कریम लोग इस मूवी में इंटरंस शोग कर रहे हैं ये तो अब भी शुरूबात है दोस्तों इस मूवी का क्रेस तो बढ़ता ही जा रहा है इस मूवी के ट्रेलर की सबसे बड़ी कास ये तो ये है कि इस मुवी में खलाडी बया अक्षे कुमार की लुक और पर्फॉर्मस है जिसका क्रेडिट तो डिरेक्टर को जाता है क्यूंकि इसके डिरेक्टर पहले भी चैमपी जैसी मुवी बना चुके है और अब वो अक्षे कुमार के साथ मिलकर जबरदस्ट और बड़िया मुवी देने जा रहे हैं बॉक्स आफिस पर जिसका क्रेज बढ़ता ही जा रहा है देखना ये है कि इस मुवी के ट्रेडर को क्रिटिक्स और लोग किस तरह के रिव्यूज देते हैं अगर इस मुवी को अच्छे रिव्यूस बिलते हैं तो ये मुवी बॉक्स आफिस पर अच्छा स्कूर करेगी और इसकी कास्ट को कर देखते हैं तो नुशरत बारुजा जैकुलीन फरनेंडस है और ये मुवी तीन जुबानों में हिंदी तेल्मू तामिल में रिलीस होने वाली है जो के 25 अक्टूबर 2023 को बड़े परदे पर तहरता मचाने के लिए आ रही है अगर इस मुवी के रुनिक ताहिंगी बात करें वो तो 2 गंडे 22 मिनट हैं अगर अक्शेकुमार की रक्षा बंदन मुवी की बात करें वो तो बॉक्स ऑफिक पर रच्छा स्कोर नहीं कर सकी अब देखना यह है कि राम सीटा मुवी में इतना प्रटेंशन होगा कि वो बॉक्स ओफिक पर राज कर सके और रिक्षा बंदर मुवी पर लगे दाग को दो सके जी वियूज आपको क्या लगता है कि राम सीटा मुवी जबरदस क्रेस पैदा कर सके ही या नहीं परी राय कमेंट में ज़रूर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत बूलिए वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें थैंक ये